जली को आख कहते हैं बुजी को रा कहते हैं जे मई जून के गर्मी में सिमलानियन बरब जमादे उसे योगी आदित्यनाद कहते हैं दूसरी चीज आतंकवाद को सबसे ज़्यादा अगर कोई बढ़ावा दिया है तो कांग्रेस ने दिया है उधारण के तोर पे चाहे जितना आप देखिये दंगा हुआ है कांग्रेस के ही सरकार में हुआ है सलक देख लीजिये बिजली देख लीजिये जो बिजली ये होता था कि रात को नव बज़े आएगी और भोर में पांच बज़े कर जाएगी किसके कहां से बिजली आ गई है कहां से बिजली आ गई है बताएए हमने कभी नहीं सोचा था कि हमारे गाओं में हमारे चेतर में आद देखिये उत्तर पर देख रहा कि सरकार थी खुले आम गुंड़े ही थी मउद दंगा जिस समय हुआ था यही मुक्तार अंसारी जाके खड़े होके दंगा करवाए थे और मुलायम सिंग्यादों की सरकार थी उनको हेलिकाप्टर से हां आना पड़ा किसी तरह दंगा आज क्या है कि आज केजरी वाल कि सपा सारे लोग एक जूट हो रहे हैं तो यह आने वाले समय में वो लोग खतम है 2014 गए उन नईस गए बाइस गए फिर 24 भी जा रहे हैं यह क्या नाम हो सर्विनूत कुमार रहा है और पर ओमिल रहा है भारती जन्ता पार्टी का जन संगी जवाने से कार करता हूं आज देश में मानी असस्वी नरेन मोदी जी जो एक पर्चम लहराए हुए है इसलिए उनकी बहुत जरूरत है और इस बार 400 पार का जो नहरा लगा है वो 400 प्लस रहेगा हम लोग जा रहे हैं मतलब हम उसमें नो डाउट रहूल एकदम जमीन में चले गए हैं वह वह बार बार जाते हैं पापा का देश है हमारे रोतम होगा फिर इटली जाएंगे पिता जी की बात को सुना उनकी हम क्या बता है जो अरे काहें नहीं जाएंगे जब छुटी मिलत हम मतलब हम नहीं जाते हैं का रहते हैं क्या देख हां तर रहते हैं था कुछ माइब करनें अर्च होता ही है क्या यह नहीं जूट साभीत हो राफेल का हुआ सब का हुआ किसका किसका लोगे बताओ मांग लेंगे बताओ सदन में बिल फाणने का काम किये थे क्या हुआ चाकी यह थे जब उनकी सरकार तो मन मोहन जी प्रदान मंत्री थे उनका जो बिल पास हुआ हो जाके फार दिये क्या या उनका अच्छा संस्कार था या उन्हें एक अच्छे हम नेता बताएं या क्या कहें दूसरी चीजा आतंकवाद को सबसे ज़्यादा अगर कोई बढ़ावा दिया है तो कांग्रेस ने दिया है उदारण के तौर पे चाहे जितना आप देखिये दंगा हुआ है कांग्रेस के ही सरकार में हुआ है आप चाहे बांबे का देख लीजिए चाहे कासी विश्वनात मं ही फिर दोनों लोगी कठा हुए हैं वही अपनी विचार को करें संभीधान खत्रे मेरे बताएं दस साल में क्या खत्रा में हुआ आज भी बारे राज्यों में कांग्रेस की सरकार है वो क्यों नहीं वहाँ अपना बलकि वहीं बदल देंगे इंद्रा गांधी के जवाने मे इमर्जंसी लागू की गई थी संभीधान में संसोधन किया गया था ताना साही हो रही है उनके जमाने में भी थी वह क्यों नहुंए पकड़े 2002 का को दला कांड़ हुआ अगर वह सत्ते साबित करना तो तो एडी सी बी आई जोब करना चाहिए ना उनके कहने से तो होगा न लुगी जी को हटाने की प्लैनिंग चल रही है बाद देखे वहाँ है जیल से आएं तो दूसरा क्या कहेंगे जील से आएं पंद्रह दिन के पेरोल पे आये हैं अभ अभी तक तो उन्होंने कंगरेस के खिलाब यह अन्नहाजरे अब प्रश्टाचार के खिलाब इतना और म लोग एक जूट हो रहे हैं तो यह आने वाले समय में वो लोग खतम है 2014 गए उन नईस गए 22 गए फिर 24 भी जा रहे हैं अपने एक एक्सिडेंट का अभी बहुत चल रहा होगा न्यूज में देखा भी होगा आपने पूने में एक पॉक्त मार यह तो उस पर रागोल गांधि कहा रहे है कि मोधीजी ने देश खो कर दो लिन black live बहाट दिया है जिसमें एक में हैं नियाए का moundा पैसे से होता है ना पैसे का मुँआ ने मुँदम हंड्रेट परफेंट घलत बोलने हैं अगर किसी ने बाता हैं तो कांग्रेस सरकार भारत को दो भागों में विभाजित किया था 370 A, 35 A, अब P.O. के भी हमारा होगा इस बार माननी मोदी जी 400 पार करके आएंगे P.O. के भी हमारा होगा, हिंदू राष्ट गोसित होगा हाँ, हाँ, जैस दिनिराम हिंदू Dreams कोई बता दे कि उनको लाभनत दिया गया हो मुस्म भाई खड़े थे क्या रहे है कि अत्यचार हो और है कि वह भी बता थे क्या अत्यचार होगा है प techniques कोई बता आएंगे झाल्वा है कि मुकतार अंसारी क्या अच्छे थे आतीक अहमद अच्छे थे आज भी अतिक अहमत के गाओं में जिस दिन वो जेल में थे और उनके गाओं में आप चले जाएए उनका वही धंस थी किसी के पास किसी कर्मचारी के पास हिम्मद नहीं था उस गाओं में जाके गरीबों की जमीन दिला दें गरीबों की जमीन हरपना तमाम जब सपा की सरकार खुले आम गुंड़ी थी मौव दंगा जिस समय हुआ था यही मुक्तार अंसारी जाके खड़े होके दंगा करवाए थे और मुलायम सिंग्यादों की सरकार थी उनको हेलिकाप्टर से हां आना पड़ा किसी तरह दंगा उस समय अगर योगी जी नहीं रहे होते जो आज हमारे देश के इमांदारे ओम करमत मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश के हैं तो कह रहे हैं इनी को अटाने की प्लैनिंग चल रही है चार जून के बाद योगी जी सहट जाएंगे अपने पत्र यह तो राजनीत है वो तो बहुत कुछ कर रहे हैं वो तो यह भी कर रहे हैं नहीं करेंगे तब तक कार्यमाना नहीं ओ एक काम अब हम जीत जाएंगे तो कहेंगे सब फ्रस्टा चार हुआ है बेइमानी हुई है अधगारीयों को खरीदा गया है पूलिस उनकी थी आर्मी उनकी भाई उनको कहना है एक चुनावकर है लेकिन सच्चाई जनता जान चु पाएगा हुद मारा नाम है राम जीत पटेल किसकी सरकार बना रहे हैं हम बना रहे हैं मोधी सरकार योदी क्यों मोदी क्यों मोदी तो हमारे देश के रख्षा कर रहे हैं इतना घुसबैट इतना बंबलाश इतना जिनाइती इतना डखाईती यह सब हो रहा है आज कहां गई आज सब गाया वो बताएंगे आप सब को तो अंदर कर दिये सब अंदर करती हो और यही रास्ता करेंगे यही बात है यही बात है खुट तो कह रहा है आप जब जब वही हारेंगे हारेंगे के मसीन खराब है ऐसे कर दिये गए उनकी सरकार भी वह कर देते हैं पंसवाल है जितना हमारे लिए योगी और मोधी जी कर दिये उतना आगा दिया जन्ता के लिए सब को सुरक्षित हैं तो पहले क्या दिक्कत थी कि पहले तो बहुत ज्यादा दिक्कत थी हर यह चीज पुलीस कर लगे जाओ तो ओ भी ओ भी ताना माई सब करने के लिए इतना दिन परधान मंतरी सब आये और कोई नहीं हटाया और रोज हमेशा पत्थरबाजी और घुश्बायट होती थी हमेशा हमेशा मोधी की सरकार बनाएं गें नहीं तो हम हमेशा बनाएंगे यह उनी योगा बनाएंगे इसलिए कि आशा जो है ऐसा तपस्वी और आईसा विद्धान व्यक्ति आज तलक हमारे हाँ हाँ सुने हमारे सत्तर साल के लाइव में इतना कुसल सुयोग प्रसासन कभी नहीं चला ना तो कानून चला आप कह रहे हैं क्या काम की गया है अब मुझसे पूछिए क्या काम कीजिए आप सलक देख लिए बिजली पज्यी होता था कि रात को नव बजाये कि छोड़ी आने का है किसके कहा से बिजली आ गई है WAS Cape here हमने कभी नहीं सोचा था कि हमारे गाउं में हमारे चेतर में आज देखिए उत्तर पर देश्मक रहा है खंबे-खंबे में लाइट गर-गर में लाइट हम चमका के गई थे आरे आप क्या यहीं 11 बजे राट बिजली आएगी भूर में चार बजे कर जाएगी चलगों हुदा थाने काएं बिजली कहा देख से रहे ह्यां का नहीं आत니 याफ़ जा थी लिए जाराइगी यह पंद्रण दर दिना आएगी अप कहां से आगई की तना भी का सका लिए एक इसने बनवाया है और बताईए तना प्रवान करें हुआ हैं हम क्यों कहें कि नहीं रहे जब तक मोदी जी और योगी जी राम लच्छमन की जोड़ी रहेगा तब तक भविस्ट आगे बढ़ता रहेगा इसलिए बोलते हैं भी देखिए छोकी पर जाते हैं अखलेज भाईया अखलेज भाईया जी को कॉल लगा हूँ बहुत बड़ा मंतरी जी हैं अखलेज भाईया कोई इतना गुंडागर्दी अखलेज भाईया के राज में था और पहले से रहा है और आज योगी जी और मानिनिय मुख्य मंत्री और मानिनिय प्रदान मंत्री जब से आये हैं किसी की पावर नहीं चलती किसी की पावर नहीं चलती पावर फुटो यही चला रहे हैं ताना साही दिखा और जब तक डबल इंजन का सरकार बात अब तक छांप के रहा हाँ यह ह कि जब तक यौगी जी हैं तब तक आप पूरा जिंद्गी जान दिल अपने दिलों जान से यौगी जी के तरफ से जब तक हम तक हमाई यहां किये हैं इसा काम किये हैं आप लोग देखी रहे हैं बताने की जरूरत ra पताएंगे नहीं तो पता कैसे चलेगा है इतना अच्छा अच्छा देख नहीं रहा है यह देन है मोदी और मानिय मुख्यमंत्री जी का ठीक है इसी बात पर योगी जी को हम कहना चाहते है हम योगी जी के तरब से कहना चाहते हैं जली को आग कहते हैं जली को आग कहते हैं जली को केथे हैं सिमला इन्यन बरब उसे योगी आदितनाद कहते हैं हम आपको बता रहें हम आपको बता रहें लोगी ढम हार जीदांगे योटी जितांगे योगी मधी हां इतना काम किया है अब क्या लोगे भाई आपके चैनल के माध्यम से ये बताना चाहते हैं कि सोनिया गांधी राहुल गांधी जिस संभिधान की आज बात करते हैं संभिधान बचाओ याद करिए जरा आप लोग 2002 में गोधरा कांड जब हुआता है साबर मती एक्सप्रेस बोगी नंबर 6 में आग लगाई गई थी उसके बाद 2 साल का समय गया 2002 से 2004 में सारे मुसलमान एक जुठ हुएं पूरा मौका था दस साल के पूरे मौके में इन्हों ने इडी सिबी आई जो आद ये बाते करते हैं तब क्यों नहीं किया गया तब इसकी जाच क्यों नहीं करवाई थी तस साल का पूरा समय बीद गया आज जब इस तरह की चीजें आ गई तो दिखाई दे रहा है कि EDCBI और सब कुछ दिखाई रहा है आपके सासन में 10 साल क्या हुआ था इसका जवाब दे सोनिया गांधी और राहूल गांधी जो करप्ट है जो समाज के खिलाब बुराईयों में अपनी हिस्सेदारी निबाता है उसका अस्थान वही जेल है वो जेल के सलाकों के पीछे ही जाएगा अनापसना भासर देने से कहीं कुछ नहीं होने वाला है इस चैनल के माध्यम से मैं आपको यह अवगत कराना चाहता दन्यवाद दन्यवाद